3,38,424 स्क्वाइर किलोमेटर में फैला फिनलेंड जिसको ओफीशन नाम रिपब्लिक ओफ फिनलेंड है यहां की सबसे बड़ी सिटी हैलन सिंकी है साथ ही है फिनलेंड की राजधानी भी है इसके अलावा तुर्कू, टेंपरेरे, ओलो, एस्पो, वान्ता, रोवानियेमी, लापिरांता, पुर्वा, लाटती, वासा, काउपियो, रोमा आदी भी इसके शहर हैं फिनलेंड की अबादी 55,30,000 है वर्ल्ड हैपिनेस रिकॉर्ड की मताबिक साल 2019 में इस देश को सबसे खुशाल देश माना गया यहां की पुलिस की बात ही अलग है जितना बड़ा क्राइम उतनी ज्यादा फाइन मतलब जितनी तेज गाड़ी की स्पीड होगी उतना ज्यादा फाइन भरना होगा फिनलेंड में ट्रैफिक फाइन सेलरी के मताबिक लिया जाता है दोस्तों फिनलेंड के पासपोर्ट से बिना वीजा के 127 कंट्रीज घूमने की अजादी है और इसलिए यहां का पासपोर्ट वर्ल्ड का चौथा सबसे मजबूत पासपोर्ट है फिनलेंड में 2 नवंबर 2018 में एक सेक्स डॉल वैशाले बनाया गया जहां 100 यूरो देने के बाद सिलिकॉन से बनी डॉल के साथ जो मर्जी इनसान कर सकता है इस देश में 27 जुलाई को एक अलगी फेस्टिवल मनाया जाता है जितने भी आलसी हैं या जो सिर्फ सोते रहते हैं उन्हें लोग सोते सोते पानी में गिरा देते हैं सिक्षा के मामले में इस देश ने बड़े बड़े देशों को पीछे छोड़ रखा है यहां पर स्कूल में एक दिन में सिर्फ चार घंटे पढ़ाई कराई जाती है इसके अलावा साथ साल तक बच्चों को स्कूल भेजा ही नहीं जाता जहां बात हाई स्कूल की फीज देने की आती है तो इसके लिए माता पिता निश्चिंत रहते हैं सुई से लेकर काटा बत्तमीजी करने पर चाटा सब फ्री है दोस्तों फिनलैंड को लैंड ओफ थाउजन लेक्स भी कहा जाता है यहां का सत्तर परतिशत भाग खुबसूरत जंगलों से भरा है और लेक्स की गिंती तो एक लाग से भी अधिक है मशूर कमपनी नोकिया, एंगरी बर्ड और क्लैश ओफ क्लेंज यहीं शुरू की गई फिनलैंड की एक सिटी ओलो में 1996 के दौरान एक म्यूजिक कॉम्पिटीशन हुआ जिसे एयर गिटार वर्ल्ड कॉम्पिटीशन नाम दिया गया जिसमें हिस्सा लेने वाले स्टेज पर गिटार बजाते थे लेकिन गिटार उनके पास होता ही नहीं था मतलब हवा में बस एक्टिंग करो इसलिए इसे एयर गिटार कहा गया मतलब कुछ भी यार फिनलेंड में पीचडी करने पर एक टोपी और तलवार दी जाती है दोस्तों यहां पर 12 में से 8 मैंने ठंड होती है और इस दौरान तापमान माइनस में होता है और एक बार यहां का तापमान तो माइनस 55 डिगरी भी चला गया था फिनलेंड में कई ऐसे इलाके हैं जहां 24 में से 23 घंटे सूरज की रोशनी बिखरी रहती है और कई ऐसी जगे भी हैं जहां रात होती ही नहीं मतलब सूरज की रोशनी 24 घंटे रहती है इस देश की ओसतन आयू 84 साल है जिसमें से पुरुष 82 साल और महिला लगबग 84 से 85 सालों तक जीवन बिताती है इस देश में जितनी गाड़िया नहीं है उससे भी ज़्यादा सौनास है अब आप सोच रहे होंगे ये सौनास क्या है असल में ये एक बॉड़ी थेरेपी होती है जिसमें एक छोटी सी जगे को भाब से भर दिया जाता है जिससे बॉड़ी को रिलेक्स मिलता है या फिर हलके गर्म पानी में लोग घंटो बैठे आराम फरमाते हैं फिनलेंड की महिलाओं को पूरे यूरोप के देशों में सबसे पहले वोड देने का अधिकार मिला था और 1906 में फिनलेंड की महिलाओं ने पहली बार मतदान किया था